नमस्कार, Panchayati Times में आपका स्वागत है और मैं हूं कमल सिंह। दिल्ली की राजनीति, या यूं कहें कि धरने की राजनीति हो गई है। पिछले कुछ सालों की अगर हम बात करें तो उन बीते वर्षों में दिल्ली की राजनीति को धरने की राजनीति से जोड़ा जा सकता है, क्योंकि दिल्ली के सीएम जो हैं वो किसी बात पे धरने पे जाना ज़्यादा प्रेफर करते हैं और इस समय भी वो धरने धरने पे बैठे हुए पिछले तीन दिनों से एलजी हाउस में। और अब BJP ने भी यही एजेंडा अपनाने की कोशिश की है कि arvind kejriwal को और दिल्ली सरकार को घेरने के लिए वो भी धरने पे बैठे हुए हैं। उधर सीएम साहब अपने मंत्रियों के साथ एलजी के घर धरने पे हैं और यहाँ BJP विधायक सीएम साहब के आवास पे धरने पे हैं। पूरे मामले में सबसे रोमांचित बात जो रही वो ये रही कि आपके बागी विधायक जो हैं कपिल मिश्रा, वो भी BJP विधायकों के साथ धरने पे बैठे हुए हैं, जिसके बाद ट्विटर का दौर चलने लगा। धरने पे बैठने के बाद ट्वीट पे फोटो वीडियोस बताना कि हम इसलिए धरने पे बैठे हुए हैं। BJP की मांगे हैं कि दिल्ली में दिल्ली सरकार जो सीएम साहब के आवास पे सीएम साहब कभी नहीं आए, एसी अंदर उनके रूम में चल रही है कई महीनों से। वहीं BJP विधायक विजेंद्र गुप्ता ने ट्वीट कर एक वीडियो ट्वीट किया है और जिसमें उन्होंने बताया है कि धरने से घबराकर आम आदमी पार्टी के लोगों ने सीएम केजरीवाल के घर जो दफ्तर है, दफ्तर के टॉयलेट पे ताला लगा दिया है ताकि यहाँ पे लोग धरने पे ना बैठे। सीएम साहब के रूम में एसी चल रही है, सीएम साहब यहाँ महीनों से नहीं आते हैं, लेकिन जो दिल्ली के इलाके हैं वहाँ पे बिजली पानी के लिए लोग परेशान हैं। इस मुद्दे के साथ BJP भी धरने पे बैठी हुई है। अब देखना ये होगा कि ये धरने की जो राजनीति है ये दिल्ली को किस ओर लेके जाती है, क्योंकि धरने पे चाहे सीएम साहब बैठे हैं या फिर विपक्ष बैठे या फिर आला अधिकारी बैठे हैं दिल्ली की, मांगे उनकी जो भी हों, इसमें परेशानी का सामना जो करना पड़ रहा है दिल्ली के लोगों को करना पड़ रहा है। दिल्ली की आवाम कर रही है, वो हर तरीके से कर रही है, चाहे धरने पे कौन बैठ रहा है। लेकिन जो ट्रेंड बना है ना दिल्ली में धरने की राजनीति का, वो ट्रेंड दिल्ली को कहाँ लेके जाता है, इसका परिणाम क्या आएगा, ये तो वक्त ही बताएगा। देश और दुनिया की ऐसी तमाम बड़ी खबरें हम फेसबुक और यूट्यूब के जरिए आप तक पहुंचाते रहते हैं। हमारा video अगर आप फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें, यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।